एमसीडी के बकाया 13,000 क्रोन रुपए को लेकर भारती जन्ता पार्टी की तरफ से आज दिली के तमाम इलाकों में हस्ताचर अभ्यान चलाया गया सरोजी नगर मार्केट में दिली परदेश अदच आदिस गुपता के नित्वर्त में ये अभ्यान चलाया गया जिसमें सेकड़ों लोगों ने मार्केट में पहुँचकर इस हस्ताचर अभ्यान को सफल बनाया और MCD के बकाया 13,000 क्रोन रुपए को लेकर दिली सरकार के खिलाप ये हस्ताचर किये और जल से जल दिली सरकार MCD का बकाया दे ऐसा यहाँ पर उन्होंने इस हस्ताचर अभ्या को लेकर मांग करी आपको बता दे कि दिली सरकार के ऊपर MCD का 13,000 क्रोन रुपए बकाया है जिसको लेकर आज हस्ताचर अभ्यान चलाया गया स्रोजी नम्मागर मार्केट के सांसत अन इलाफ़े को नहीं सर आज किस तरीके से पूरा कारेगरम चला है हस्ताचर अभ्यान आज आप चला रहे हैं लेकि आज पूरी दिली में भारती इंता पार्टी के कारेकरता मार्केट के अंदर लोगों से जनता से हस्ताचर करा रहे हैं दिली के मुख्यमंत्री जी की जो तानसाही रवईया है और उसके कारण से वो 13,000 करोर रुपया जो निगम का पैसा है जो दिली की जनता का पैसा है दिली की जनता की टैक्स की कमाई का पैसा है और जो सफाई कर्मियों की तंखा के लिए डाक्टरों की नर्सों की और टीच पैसा निगम का पैसा जनता का पैसा डिल्ली सरकार नहीं दे रही है इसके लिए हम肉 की अदालत में आ हैं और। ये सब अभ्यान चला पूरी दिल्ली में ये कल भी चलेगा आज भी चला है और लाखों हस्ताचर आज जनता कर रही है और वो ये समझ रही है हम दिल्ली सरकार को भी एक्सपोस कर रहे हैं अर्विन केजरिवाल जी जब से मुख्यमंत्री बने है तब से पूरी तरह से दिल्ल दुबरा किया गया है उसके बार में क्या करेंगे देखिए उनके पास कोई मुद्दा नहीं है तो वो एक जूटा मुद्दा बना कर लाए हैं ये बात वो खुद भी जानते हैं और मुझे खुदी आमादी पार्टी के कई पार्षद मिले और वो ये कह रहे थे कि हमें तो दूद का दूद और पानी की पानी की तरह साफ हो गया है कि क्या सचाई है और क्या जूटा है सब दुनिया जान रही है देश जान रहा दिल्ली जान रही है वो पूरी तरह से फाल्स मुद्दा है कोई भी लेना देना कहीं नहीं हुआ है ये वो खुद भी जान रहे है इस जाइ ने जाइ ने